जाने कैसे सपनों में खो गई अखियाँ। हाय रे वो दिन क्यों ना आए, मैं तो हूँ जागी मोरे सो गई अखियाँ।
Find time for sleeping. Get up.
आज ये मेरी जिंदगी, ये बातों का जादू, ये साजिश है हालात की। देखो खुशी में झूमती मोहब्बत की दुनिया है कितनी जवान, जाने चली कहाँ।
filmy kisse By Rakesh में आपका स्वागत है। आज leela naidu की बात करेंगे। leela naidu की कहानी सिंपल नहीं है। उनकी खूबसूरती, उनका फैमिली बैकग्राउंड, वोग मैगजीन में दुनिया की 10 सबसे खूबसूरत महिलाओं में नाम, फेमिना मिस इंडिया का खिताब, बहुत इंस्पायरिंग बातें हैं। पर उनकी पर्सनल लाइफ, उनकी ज़िंदगी ऐसी रही कि कोई लड़की नहीं चाहेगी कि उसका जीवन leela naidu जैसा हो। आंध्र प्रदेश के डॉक्टर पटिपति रमैया नायडू जाने माने साइंटिस्ट थे। उन्होंने नोबेल लॉरिएट मैरी क्यूरी की सुपरविजन में अपना पोस्ट डॉक्टरल थीसिस तैयार किया था। सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के दौरान लंदन में उनकी मुलाकात जर्नलिस्ट मार्थे मांगे से हुई। दोनों एक दूसरे को पसंद आए और दोनों ने शादी कर ली। कहा जाता है कि मार्थे कई बार प्रेग्नेंट हुई पर मिसकैरिएज हो गया। उनकी सिर्फ एक ही बेटी हुई, leela naidu, जिनकी बर्थ डेट कंफर्म नहीं है पर साल 1940 बताया जाता है। परिवार यूरोप शिफ्ट हो गया। लीला की पढ़ाई स्विट्जरलैंड में हुई। बचपन से ही उन्हें एक्टिंग का शौक था, इसलिए famous French actor, producer, director Jean Renoir से leela naidu ने एक्टिंग की क्लासेस भी ली। 1954 में leela naidu ने फेमिना मिस इंडिया खिताब हासिल किया। Leela a patchwork life by Jerry Pinto किताब के अनुसार लीला ने बताया था कि 1955 में जब हम यूरोप से इंडिया आए तो बॉम्बे में डॉक्टर बलिगा के मेहमान बनकर रहे। एक बार उन्होंने मुझसे कहा कि हमारे साथ एक शादी के फंक्शन में चलो, वहाँ बहुत अच्छी शुद्ध जलेबियाँ होंगी बिना केमिकल्स के। मुझे साड़ी पहनने के लिए कहा गया। मैंने जरी वाली ऑरेंज बनारसी सिल्क साड़ी पहनी, खास तरह का हेयर स्टाइल बनाया। जब वहाँ पहुंचकर मैं कार से निकली तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि हम लोग फिल्म वालों की शादी के फंक्शन में थे। मैं सबको नमस्ते करते हुए अंदर चली गई। मिसेस बलिगा ने मुझसे कहा कि तुम अभी फिल्म इंडस्ट्री की दो जनरेशन्स को नमस्ते करके अंदर आई हो। दरवाजे पर पृथ्वीराज कपूर और राज कपूर खड़े थे।
फंक्शन शम्मी कपूर की शादी का था। वहाँ राज कपूर ने मुझे पहली बार देखा और बाद में बलिगा परिवार से मेरे बारे में इंक्वायरी की। तब मैं दिल्ली में थी। कनॉट प्लेस में एक बार मैं अपने हेयर वॉश करवा रही थी। एक आदमी मेरे पास एक कार्ड लेकर आया। उस पर लिखा था, to a peeping face in a moving car, would you and your father care to join me at the Imperial Hotel to discuss a project. सरल hindi में कहें तो चलती कार से झांकते चेहरे को, क्या आप अपने पिता के साथ इंपीरियल होटल मिल सकती हैं एक प्रोजेक्ट डिस्कस करने के लिए? नीचे लिखा था राज कपूर। मैंने अपने पिता को वो कार्ड दिखाया। वो hindi फिल्मों के बारे में मुझसे भी कम जानते थे। उन्होंने कहा कि मैं सिर्फ एक कपूर को जानता हूँ, वो है पृथ्वीराज कपूर। सिर्फ इस वजह से हम लोग मीटिंग के लिए तैयार हो गए। राज कपूर से मुलाकात हुई। राज कपूर मुल्क राज आनंद की story the tractor and the corn goddess पर फिल्म बनाना चाहते थे। मैंने कहा एक दो महीना मैं गांव में रहकर इस फिल्म के किरदार की तैयारी करना चाहती हूँ। राज कपूर ने कहा वहाँ गर्मी होगी, मच्छर होंगे, पर मेरा मानना था कि मैं दिल्ली में बैठे हुए एकदम से एक गांव वाली लड़की का किरदार कैसे निभा पाऊंगी। राज कपूर ने मदद के लिए मेरे पिता की तरफ देखा। पिता राज कपूर की बात से सहमत थे। साथ ही उन्होंने यह भी कह दिया कि अगर लीला को कुछ अरसा गांव में रहना है तो इसे ट्राई करने दीजिए। राज कपूर ने कहा ठीक है। ये मीटिंग यहीं ख़त्म हो गई। उसके बाद leela naidu आगरा में ताजमहल देखने गईं, फिर उन्हें जॉन्डिस हो गया। छः महीने इलाज में निकल गए। तबीयत ठीक हुई तो लीला आर के स्टूडियोज पहुंची। लीला का स्क्रीन टेस्ट हुआ। नरगिस जी ने सारी तैयारियां करवाईं। कैमरामैन राधो कर्माकर ने कई शॉट्स लिए। फिर लीला को ब्लैक सैटिन पैंट सूट पहनाया गया। लीला ने कहा कि मैं तो गांव वाली लड़की बनी हूं, इन कपड़ों का क्या काम। तब राज कपूर ने बताया कि तुम्हें चार फिल्मों के लिए साइन किया जा रहा है। लीला को कॉन्ट्रैक्ट साइन करना था। लीला ने राज कपूर से कहा मैं सोचूंगी। लीला ने पढ़ाई के लिए ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जाना था तो राज कपूर के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं कर पाई। उसके बाद leela naidu ने शादी कर ली थी ओबराय होटल्स शुरू करने वाले मोहन सिंह ओबराय के बेटे तिलक राज ओबराय से। तब तिलक राज 33 साल के थे, लीला 16-17 साल की थी। फिल्म मेकर ऋषिकेश मुखर्जी ने कमला चक्रवर्ती के घर उनके द्वारा खींची गई एक तस्वीर देखकर कहा था कि ये मेरी अनुराधा है। तब वो अनुराधा फिल्म बनाना चाहते थे। कमला चक्रवर्ती ने कहा ये लड़की ओबरायज की बहू है। इस बात से ऋषिकेश मुखर्जी थोड़ा निराश हुए कि शायद लीला फिल्मों में काम नहीं करेगी, पर कमला के कहने पर कोशिश शुरू कर दी। उन्होंने कई बार पूरी स्क्रिप्ट के साथ लीला को फिल्म की ऑफर भेजी। आखिरकार leela naidu अनुराधा में काम करने के लिए मान गईं। सचिन भौमिक के एपिसोड में आपको बताया था कि ये कहानी उन्होंने किस फ्रेंच राइटर के किस नॉवल से इंस्पायर होकर लिखी थी। इस फिल्म के सेट पर लीला एक दिन एक्स्ट्राज के लिए लड़ पड़ी।
उनका कहना था कि इन लोगों को भी बड़े स्टार्स की तरह बैठने की कुर्सी क्यों नहीं दी जाती। लोगों ने समझाया कि ये लोग एक्स्ट्राज हैं, लेकिन लीला नहीं मानी। वो जिद करने लगी कि अगर इन लोगों को कुर्सी नहीं दी गई तो मैं भी पूरा दिन सेट पर खड़ी रहूँगी। आखिरकार उनकी बात माननी पड़ी और सेट पर मौजूद एक्स्ट्रा कलाकारों को बैठने के लिए कुर्सी देनी पड़ी। अनुराधा फिल्म पैसा कमाने में कामयाब नहीं हुई, पर फिल्म को नेशनल अवार्ड मिला था। leela naidu ने 1962 की फिल्म उम्मीद में भी काम किया। उसके बाद leela naidu की उन्नीस में दो खास फिल्में आईं। शशि कपूर के साथ the house holder Hindi और इंग्लिश में बनी। ये एक नॉवल पर आधारित थी। निर्माता थे इस्माइल मर्चेंट, निर्देशक जेम्स आइवरी। इस फिल्म में सत्यजीत रे के क्रू ने काम किया था। फाइनल एडिट भी सत्यजीत रे ने ही किया था। इस फिल्म को देखकर सत्यजीत रे ने एक इंग्लिश फिल्म बनाने का प्लान बनाया था, the journey, जिसमें वो मार्लिन ब्रांडो, शशि कपूर और leela naidu को लेना चाहते थे, पर यह फिल्म नहीं बन पाई। 1963 में ही लीला की दूसरी खास फिल्म आई, ये रास्ते हैं प्यार के। सुनील दत्त के प्रोडक्शन की ये पहली फिल्म थी। उसी साल उनके बैनर की मुझे जीने दो भी आई। ये रास्ते हैं प्यार के। इस फिल्म के डायरेक्टर थे आर के नैयर, जो बाद में actress साधना के पति बने। आर के नैयर ने फिल्म पूरी नहीं की थी, बाकी पोर्शन सुनील दत्त ने खुद डायरेक्ट किया था। ये फिल्म असल में 1959 के बेहद famous court case commander K M Nanavati versus state of Maharashtra पर आधारित थी। फिल्म अच्छी बनी थी। फिल्म के गाने बहुत ही अच्छे थे। संगीतकार थे रवि। इसी सब्जेक्ट पर जो बेस्ट फिल्म बनी है वो है रुस्तम। ये 2016 में आई थी। निर्देशक थे टीनू सुरेश देसाई। 1963 की ये रास्ते हैं प्यार के कामयाब नहीं हुई। इसके बाद leela naidu को सही मायने में कोई मेजर रोल नहीं मिला। जब dev anand इंग्लिश में गाइड बना रहे थे तो इंग्लिश वर्जन के डायरेक्टर टैड ने रोजी के रोल के लिए leela naidu को लेना चाहा था, पर लीला डांसर नहीं थी, इसलिए फाइनल नहीं हो पाई। विदेश से आई हुई कई फिल्मों को लीला अपनी आवाज़ में hindi में डब किया करती थीं। लीला ने अपना प्रोडक्शन हाउस शुरू किया। इस बैनर तले वो दबे हुए सब्जेक्ट्स पर डॉक्यूमेंट्रीज बनाना चाहती थीं। लीला ने पहली डॉक्यूमेंट्री द सर्टेन चाइल्डहुड बनाई। दूसरी डॉक्यूमेंट्री उन्होंने हाउसलेस बॉम्बे बनाई, लेकिन कुछ पैसों की दिक्कत के कारण ये पूरी नहीं हो पाई। उन्होंने प्रोडक्शन हाउस बंद कर दिया और बॉम्बे के एक मैगजीन में बतौर एडिटर काम करने लगी। वोग मैगजीन ने दुनिया की सबसे ज़्यादा खूबसूरत 10 महिलाओं में leela naidu और जयपुर की महारानी गायत्री देवी को शामिल किया था। तिलक राज ओबराय के साथ शादी से जुड़वा बेटियाँ हुईं, नाम रखा माया और प्रिया।
ये शादी नहीं चली, तलाक हो गया। लीला अपनी बच्चों की कस्टडी हार गईं, बच्चियां बाप के पास चली गईं। leela naidu बहुत परेशान रहने लगीं। उन्हीं दिनों लंदन में leela naidu की मुलाकात फिलोसफर जिद्दू कृष्णामूर्ति से हुई। जे कृष्णामूर्ति की टीचिंग्स leela naidu को बहुत इम्प्रेस करती थीं। leela naidu ने कहा था कि कृष्णामूर्ति जी ने मुझे इस तरह समझाया, ऐसी बातें समझाईं जैसे मेरे पेरेंट्स भी शायद नहीं समझा पाते। दुनिया ने कहा कि लीला को जिद्दू पर क्रश है। leela naidu ने कहा था कि मैंने कृष्णामूर्ति से कह दिया था कि मुझे आप पर क्रश नहीं है, मैं आपसे प्यार करती हूँ। मैंने उन्हें ऐसे गले लगाया था जैसे एक बच्चा गले लगाता है। जिद्दू कृष्णामूर्ति ने मुझे खामोश रहने की कीमत समझाई थी। 1969 में मशहूर राइटर डोम मोरियस ने तलाकशुदा लीला के साथ शादी कर ली। लीला को डोम के साथ दुनिया भर के कई शहरों को करीब से जानने का मौका मिला। दोनों कुछ समय नई दिल्ली में भी रहे, फिर बॉम्बे में रहे। इस शादी से कोई औलाद नहीं हुई। ये शादी किसी तरह पहली शादी से ज़्यादा चली, पर खुशी इस शादी में भी नहीं थी। 20-22 साल बाद ये शादी भी टूट गई। दूसरी शादी टूटने के बाद लीला कोलाबा के एक घर में रहने लगी। 1991 में लीला के पिता की मौत हो गई। उनकी प्रॉपर्टी को लेकर लीला ने केस लड़ा, जिसमें वो अपना सब कुछ हार गईं। फिर अपना घर किराए पर देना शुरू कर दिया ताकि खर्चा चलता रहे। कहा जाता है कि लीला की बेटियां उनसे मिलने आती थीं, पर लीला उनसे कोई मदद नहीं लेती थीं। उनकी बेटी प्रिया 2008 में हार्ट अटैक से चल बसी। 28 जुलाई 2009 leela naidu भी इस दुनिया को अलविदा कह गईं। उनके अंतिम संस्कार के समय उनकी बेटी माया मौजूद थी। फेमिना मिस इंडिया, दुनिया की सबसे खूबसूरत 10 महिलाओं में शामिल leela naidu का आखिरी समय ऐसा था जो उन्होंने शायद किसी बुरे सपने में भी नहीं देखा था। एज एन actress उन्होंने सिर्फ 9 फिल्मों में काम किया, जिनमें बहुत बड़ी हिट या बहुत चर्चित फिल्म कोई नहीं रही। उनका जिक्र सिर्फ उनकी खूबसूरती के लिए ही हुआ। leela naidu की कहानी यहीं पूरी होती है। एपिसोड अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you so much.